नमस्कार दोस्तों आपका ज्ञान अधिकार चैनल पर स्वागत है हम बच्पन से सुनते आ रहे हैं कि जल ही जीवन है पर क्या आपने इस बात पर गौर किया है कि हमारे शरीर को पानी की आवशक तक क्यों होती है चलिए आज इस बात को हम समझते हैं आपको पता ही होगा कि हमारे शरीर का अधिक्तम हिस्सा पानी से ही बना हुआ है इसलिए हमारे शरीर को पानी की आवशक कर ज्यादा होती है आई रेट की माने तो पानी हमेशा घूट घूट कर यानि सिप लेकर पीना चीए सुबह उठने के बाद खाले पेट पानी पीने से स्कीन, लीवर और आई से जुड़ी दिक्कते दूर होती है। आईए जानते हैं पानी पीने के और क्या फाइदे हैं। पेट डर्च से जुड़ी समस्या दूर होती है। चेहरे पर रौनक बढ़ती है। सिर्ध डर्च की समस्या दूर होती है। immunity boost होती है आलस दूर होता है पानी कब नहीं पीना चीए गर्म भोजन गर्म दूद और गर्म चाय पीने के तुरंट बात पानी नहीं पीना चीए दूप में से आने के बाद और exercise करने के तुरंट बात पानी नहीं पीना चीए फल जैसे ककड़ी खरबूजा या चिकने और तल पकवान खाने के तुरंत बात पानी नहीं पीना चाहिए आईए जानते हैं कि पानी कब कितना और कैसे पीए सुबह उठने के बाद खाली पेट पानी पीना फायदेमंद होता है पानी को बोजन करने से एक गंटा पहले या बोजन करने के एक गंटा बात पानी पीना चाहिए 8-10 गलास हमें डेली पानी पीना चीए खड़े होकर पानी पीने से जोडो या घुटनों में दर्थ की शिकायद होती है इसलिए हमें हमेशा बैट कर पानी पीना चीए मैं आपको बता दूँ कि हमारा पाचन तंत्र रात में मजबूत नहीं होता है अगर आप रात को गुनगुना पानी पीएंगे तो आपका बोजन जल्दी डाइजेस्ट होता है और ये वजन कम करने में भी मदद करता है आईए जानते हैं कि अपने वजन की हिसाब से कितना पानी पीना चीए आप अपने वजन को 30 से डिवाइट करें और जो आंसर आए उतना तो कम से कम आपको पानी पीना ही चाहिए ये चार देखकर आप समझी गए होंगे कि आपको कितना पानी पीना चाहिए आप दिन भर में कितना पानी पीते हैं कमेंट करके जरूर बताएं आशा है कि आप लोगों को ये जानकारी पसंद आई होगी प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी इसी तरह मैतपूर जानकारी के लिए ग्यान अधिकार चैनल के साथ जुड़े रहिए और इस वीडियो को अपने दोस्त रिस्तेदारों के साथ शेयर जरूर करें वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ग्यान अधिकार ग्यान करें सपना साकार